सचीन सावत तो जाकी है अभी फुल फिल्म बाकी है कॉंग्रेस के ऐसे कईी नेता है जो बहुत नाराज है कहां कॉंग्रेस एक समय पर अपने आप से माहराष्टा में सत्ता में आती थी कहां कॉंग्रेस देड़ सो सीट लड़ती थी अब कॉंग्रेस को कट कट कर कट कर 85 सीट से संतुष्ट करना पड़ रहा है एकाद दो सीट ज्यादा मिल गई तो ठीक है रोज उद्धव ठाकरेजी की पार्टी बोलती है हम ही मुख्यमंती चहरा देंगे हम ही मुख्यमंती चहरा देंगे तो कॉंग्रेस पार्टी के साथ बहुत बुरा हो रहा है पूरे देश में मतलब वाकई कॉंग्रेसी बनना आज आसान काम नहीं है जमू कश्मीर में ओमर अ ऐसा कर रहे हैं. लेफ्ट पार्टी जो है वो प्रियंका जी के खिलाफ के दे दे रही है. तो कॉंग्र Eister Party के साथ अच्छा नहीं हो रहा. कॉंग्र Eister Party को एक तरह से जो कॉंग्र Eister Party विक्रम बेताल की रूप में वेताल बनकर चड़ती थी, विक्रम के कंदों पर, अब जो विक्रम है इनके साथी, वो वेताल को चलने नहीं दे रहे हैं, वो बोल रहे हैं कि आप उत्रों हमारे कंदों से, तो मुझे लगता है सचिन सावंद को भी वो सीट नहीं मिल रहे हैं, जो उनको चाहिए है, ऐसे में कोई रास्ता नहीं बजता है, हम 25 सीट पे गंदेर खड़ा करें हैं। को बदनाम और बेज़त किया है, तो महाराष्टा में वो चाहते हैं कि थोड़ा SP को उनकी हैसियत दिखाई जाए, और MBA जो है, यह महाविकास अगारी नहीं है, यह महाविभाजन अगारी है, वहाँ पर सब लड़ाई जगडाई चल रहा है, कोई मिशन विशन नहीं है, नमाजवादी पार्टी के नेता है, खिलेश यादव द्वारा आधिकृत है, उनका जो चरित्र है, उनकी पार्टी का जो चरित्र है, कि थोड़ा धमकी वाले लहजे में ही रहते हैं वो, वो एक राजनेतिक पिस्टॉल, MBA के माथे पर ताने हुए हैं, और राजनेतिक पि करके नमबर डिलीट कर दिया है, ऐसा नहीं है, तो उनका फोन उन तो उठाई लेना चाहिए, पर यह बहुत विडंबना की बात है, कि समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश में कॉंग्रिस को बेहिजद करती है, महराष्टा में M.V.A. वाले मिलकर समाजवादी मतलब नहीं है, अपने सत्ता के सीट से मतलब है, और देखे न, यह अबू आजमी जो याकूब मेमन की पैरवी करता है, वो आज उदव ठाकरे जी की पार्टी को दांत दिखा रहे है, मतलब वो कह रहा है कि देखो हम पांच सीट ने मिलेगी तो पचीस मिलेगी और उदव बच्चों बीमार हैं वो ड्रामा कर रहे हैं, पलू रहा है।